हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस video के अंदर हम देखेंगे Child Marriage Restraint Act 1929। देखिए, एक छोटा सा एक्ट है जिसके अंदर जो सेक्शन है टोटल वो 14 सेक्शन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि चाइल्ड होता क्या है। तो जो वर्ड चाइल्ड है उसका मतलब है कि ऐसा कोई भी पर्सन जो कि खुद को मेंटेन ना कर पाए, अनेबल टू मेंटेन इटसेल्फ, ये है एक नॉर्मल meaning चाइल्ड का। पर अब बात करें अगर हम Child Marriage Restraint Act 1929 की, तो इसमें चाइल्ड किसको माना है? क्योंकि अगर आप देखेंगे इंडिया के अंदर जो अलग-अलग लेजिस्लेशन है, अलग-अलग एक्ट्स हैं, उनमें चाइल्ड की जो एज है वो डिफरेंट डिफरेंट है। कहीं पे चाइल्ड की एज जो मानी गई है, अगर 14 ईयर जिसने कंप्लीट नहीं की है उसको चाइल्ड माना गया है, कहीं पे 16 ईयर जिसने कंप्लीट नहीं की है उसको चाइल्ड माना गया है, किसी को 15 ईयर, तो अलग-अलग है। अब बात करते हैं हम Child Marriage Restraint Act 1929 के अंदर चाइल्ड जो है किसको कंसिडर किया जाएगा, किसको माना जाएगा चाइल्ड। तो इसके अंदर जो सेक्शन 2 है, सेक्शन 2 के अंदर ये चीज़ मेंशन है, definition चाइल्ड की, अगर आखिर में चाइल्ड किसको कंसिडर किया जाएगा इस एक्ट के अंदर। तो इस एक्ट के अंदर जो चाइल्ड कंसिडर किया जाएगा मेल के लिए, अगर उसने 21 साल कंप्लीट नहीं हुई है, has not, male has not completed 21 year, तो उसको कंसीडर किया जाएगा चाइल्ड। और फीमेल के केस में अगर 18 ईयर कंप्लीट नहीं हुए हैं तो फीमेल के केस में कितना 18 और मेल के केस में 21, तो इस एज, एज से कम है तो उसको चाइल्ड कंसीडर किया जाएगा। अब बात करते हैं चाइल्ड मैरिज क्या, चाइल्ड मैरिज क्या होता है, चाइल्ड, चाइल्ड मैरिज का मतलब क्या है। तो चाइल्ड मैरिज का मतलब ये है कि कोई सी भी पार्टी जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है, मतलब कि जिसकी शादी हो रही है, वो कोई सी भी पार्टी या दोनों पार्टी चाइल्ड हो, जो कि एज मैंने ऊपर बताई है उसके अकॉर्डिंग, तो वो चाइल्ड मैरिज कहा जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि मतलब कि लड़के की एज सपोज करिए 24 है, लड़की की एज 17 है, तो तब भी ये चाइल्ड मैरिज माना जाएगा। या सपोज करिए लड़के और लड़की, दूल्हा दुल्हन की दोनों की जो एज है वो 15 साल है, तब भी ये चाइल्ड मैरिज माना जाएगा। या फिर जो लड़का है सपोज करिए उसकी एज 18 है और लड़की की एज जो है 19 है, तब भी ये चाइल्ड मैरिज माना जाएगा। मतलब कोई सी भी पार्टी की एज अगर जो मैंने बताई है वो कम होगी उससे और उनकी शादी होती है, वो चाइल्ड मैरिज कहा जाएगा। अब बात करते हैं सेक्शन 3 की। तो सेक्शन 3 में देखिए पनिशमेंट दिया हुआ है इसमें कि अगर कोई भी मेल पार्टी है, मतलब कि मेल है जिसकी एज जो है 18 ईयर से तो ज़्यादा है पर 21 ईयर से कम है, अगर वो चाइल्ड मैरिज करता है तो उसको जो पनिशेबल है, उसके लिए जो पनिशमेंट मिलेगा वो 15 डेज़ का पनिशमेंट है, मतलब सिंपल इम्प्रिजमेंट होगी 15 डेज़ की, और फाइन, जो फाइन होगा वो हज़ार रुपये तक हो सकता है या फिर दोनों चीज़ें मिल सकती है, मतलब इम्प्रिजमेंट भी मिल सकता है 15 दिन का और प्लस फाइन भी हो सकता है। उसके बाद सेक्शन 4 की अगर बात करें तो सेक्शन 4 में ये चीज़ मेंशन है कि अगर कोई मेल पर्सन है जिसकी शादी हो रही है, उसकी एज वो 21 ईयर से ज़्यादा है, पर अगर वो चाइल्ड मैरिज करता है तो उस केस में उसको जो सिंपल इम्प्रिजमेंट मिलेगी वो 3 महीने की होगी और साथ में उसको फ़ाइन भी देना पड़ेगा। अब बात करते हैं सेक्शन 5 की। तो सेक्शन 5 में है कि जो भी पर्सन जो परफॉर्म करता है या कंडक्ट करता है या डायरेक्ट करता है किसी भी चाइल्ड मैरिज को, तो ये भी पनिशेबल ऑफेंस होगा और उस पर्सन को जो पनिशमेंट मिलेगी वो सिंपल इम्प्रिजमेंट मिलेगी जो कि 3 महीने तक की मिल सकती है और साथ में उसको फ़ाइन भी देना पड़ेगा। पर अगर वो पर्सन ये प्रूफ कर देता है कि, कि उसके पास सफिशिएंट रीज़न है या रीज़न टू बिलीव है कि वो सोचता है कि ये जो शादी वो करा रहा था ये हो रही है, ये चाइल्ड मैरिज नहीं है, तो उस केस में वो पर्सन को पनिशमेंट नहीं मिली जाएगा, उसको ऑफेंडर नहीं माना जाएगा। अब बात करते हैं सेक्शन 6 की। तो सेक्शन 6 जो है वो बात करता है पेरेंट्स या फिर गार्जियन से रिलेटेड कंसर्न में कि अगर कोई भी पेरेंट्स या कोई भी गार्जियन हो जिसके कस्टडी में या फिर जिसके चार्ज में जो माइनर है, अगर वो चाइल्ड मैरिज कराता है उस माइनर की, वो पेरेंट्स या गार्जियन, तो उनके द्वारा ऐसा कराया जाना भी पनिशेबल होगा और उसके लिए जो पनिशमेंट मिलेगी उनको वो सिंपल इम्प्रिजमेंट जो कि 3 महीने तक मिल सकती है और साथ में उनको फ़ाइन भी देना पड़ेगा। पर देखिए इस सेक्शन में जो प्रोविज़ो है, प्रोविज़ो ये कहता है कि कोई भी वोमेन को पनिशेबल नहीं होगा, इम्प्रिजमेंट नहीं दी जाएगी। मतलब जो गार्जियन है अगर वो वोमेन है या फिर पेरेंट्स में से मतलब कि जो उसकी मदर है उसको इम्प्रिजमेंट नहीं होगी। उसके बाद बात करते हैं सेक्शन 7 की। तो सेक्शन 7 सिर्फ इतना ही कहता है कि ये जो ऑफेंस है, चाइल्ड मैरिज का जो ऑफेंस होगा, ये कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा। मतलब कि इसमें जो पुलिस है वो सीधा आके आपका बिना वारंट के उसको अरेस्ट कर सकती है पर्सन को, एक्यूज पर्सन को। जो सेक्शन 8 है वो सिर्फ इतना कहता है कि cr.pc के जो सेक्शन 190 है उसमें कुछ भी होते हुए भी जो इस एक्ट के अंदर ये जो ऑफेंस दिए हुए हैं, इसका जो कॉग्निजेंस लिया जाएगा वो सिर्फ मेट्रोपॉलिटन पॉलिटियन मजिस्ट्रेट होगा या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट होगा फर्स्ट क्लास, उसी के द्वारा जो है वो कॉग्निजेंस ले सकते हैं। देखिए, कॉग्निजेंस लेने से ही रिलेटेड जो सेक्शन 9 है, सेक्शन 9 ये कहता है कि जब ऑफेंस हुआ है, अगर उस ऑफेंस को हुए हुए एक साल बीत गया है, बीत गया है मतलब कि एक साल से ज़्यादा हो गया है या एक साल हो गया है, तो उसके बाद जो है कोई भी कोर्ट जो है उस ऑफेंस का कॉग्निजेंस नहीं लेगा। जो सेक्शन 10 है, सेक्शन 10 कहता है कि अगर किसी भी कोर्ट को इस ऑफेंस, इसमें जो इस एक्ट में जो ऑफेंस दिए हुए हैं उससे रिलेटेड कोई कंप्लेन की जाती है और वो कोर्ट जो है ऑथराइज है उस कंप्लेन पर मतलब कि कॉग्निजेंस लेने के लिए, और वो उस कंप्लेन को डिसमिस नहीं करता है सेक्शन two zero, two zero three of C R P C के अंडर, तो वो कोर्ट अगर चाहे तो वो इंक्वायरी कर सकता है cr.pc के सेक्शन 202 के अंदर उस ची-, उस कंप्लेन से रिलेटेड, या फिर डायरेक्ट कर सकता है किसी भी सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट मजिस्ट्रेट को कि वो उससे रिलेटेड जो है इंक्वायरी करे उस कंप्लेन से रिलेटेड। अब बात करते हैं सेक्शन 12 की। तो देखिए सेक्शन 12 जो है एक तरीके से ये इंजेक्शन की पावर जो है प्रोवाइड करता है कोर्ट को। इसमें कहा गया है कि अगर कोई भी कोर्ट, अगर उस कोर्ट को किसी भी तरह की कोई इंफॉर्मेशन मिलती है कंप्लेन के थ्रू कि मतलब कि चाइल्ड मैरिज होने वाली है या फिर जो Child Marriage Act के अंदर इसके अंदर जो ऑफेंस दिए हुए हैं और जो मैंने हमने ऊपर अभी बात करा है जो सेक्शन 3, सेक्शन 4, सेक्शन 5, सेक्शन 6 उसमें, तो उनसे रिलेटेड अगर कुछ भी ऐसा एक्ट होने वाला है जो चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड है और अगर वो कोर्ट सेटिस्फाई हो जाता है उस इंफॉर्मेशन से, तो वो कोर्ट इंजंक्शन भी जो है पास कर सकता है उस चाइल्ड मैरिज या उस एक्ट के अगेंस्ट, उस मैरिज को रोकने के लिए। और अगर कोई पर्सन ये जानता है कि उसके अगेंस्ट जो है इंजंक्शन इशू किया गया है और वो जानते हुए भी उसका उस ऑर्डर का उस इंजंक्शन को डिसोबे करता है, तो उस केस में वो पर्सन भी पनिशेबल होगा। उसको जो इम्प्रिजमेंट मिलेगी वो 3 महीने तक की मिल सकती है और या फिर उसको फ़ाइन भी मिल सकता है, जो कि फ़ाइन जो होगा वो 1000 रुपये तक का लगाया जा सकता है, और या फिर दोनों हो सकते हैं, फ़ाइन भी और इम्प्रिजमेंट भी। जो सेक्शन 13 है, सेक्शन 13 कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन देने के बाद पूरे स्टेट के लिए या फिर उस स्टेट के किसी पार्ट के लिए ऑफिसर अपॉइंट कर सकता है और उस ऑफिसर को चाइल्ड मैरिज प्रिवेंशन ऑफिसर कहा जाएगा। और उस ऑफिसर का क्या काम होगा? उस ऑफिसर का काम ये होगा कि अगर होल स्टेट के लिए किया गया है तो होल स्टेट में, और अगर किसी एरिया के लिए, किसी पार्ट के लिए किया गया है तो उस पार्ट में कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है इस चीज़ के प्रिवेंशन करना कि कोई चाइल्ड मैरिज तो परफॉर्म नहीं हो रही है, या फिर उससे रिलेटेड कोई भी एविडेंस आपका उसको कलेक्ट करना है जो चाइल्ड मैरिज हुई है या जो भी ऑफेंस हुआ है इस एक्ट के अंदर, तो वो उसका काम होगा, या जो भी फंक्शन और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम उसको असाइन किया जाएगा, वो सारे काम जो है उसके द्वारा, उस ऑफिसर के द्वारा, मैरिज प्रिवेंशन ऑफिसर के द्वारा किया जाएगा। और जो सेक्शन 14 है वो बात करता है रूल्स रिलेटेड से रिलेटेड, मतलब कि रूल से रिलेटेड के स्टेट गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन देने के बाद जो भी रूल बनाना चाहे, जो इस एक्ट में जो प्रोविज़न दिए हैं उससे रिलेटेड वो रूल वो बना सकती हैं। तो ये था हमारा Child Marriage Restraint Act 1929। Hello friends, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस video के अंदर हम देखेंगे Child Marriage Restraint Act 1929।